हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों टेक महिंद्रा की तरफ से। Off Campus Drive है, इंजीनियरिंग स्ट्रीम्स जो है इन्होंने बताई हैं। अगर आपने बी बी टेक कर रखी है उन स्ट्रीम्स में से किसी एक स्ट्रीम में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर्स बिल्कुल एलिजिबल हैं, ये रिक्रूटमेंट ही फ्रेशर्स के लिए है क्योंकि एक तरह का कैंपस ड्राइव है। और यहाँ पे दोस्तों जो है आपको टेस्ट देना पड़ेगा और अगर आपका टेस्ट में सिलेक्शन होता है तो आपको मौका मिलेगा टेक महिंद्रा के साथ जो है वो काम करने का। अच्छी खासी सैलरी भी मिलेगी। डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो अगर आपने दोस्तों बी बी टेक कर रखी है कंप्यूटर साइंस में, कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रखी है, IT में, ई एन सी में, ई एन टी सी में, टेलीकॉम में, कम्युनिकेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स या आपने एम सी ए कर रखी है तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, मास्टर डिग्री में अगर आपने एम सी ए कर रखा है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एम ई एम टेक कर रहा है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। आपके जो एकेडमिक कैरियर है उसमें 60% मार्क्स आपके होने चाहिए, चाहे टेंथ में हो, चाहे ट्वेल्थ में हो, चाहे इंजीनियरिंग में हो। अगर इससे कम है तो आप एलिजिबल नहीं हैं, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा आपका जो कॉलेज है वो रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए और आपने फुल टाइम कॉलेज में जाके स्टडी कंप्लीट करी है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट बात कि फाइनल ईयर वाले एलिजिबल नहीं हैं। 2019 और 2020 में जो लोग पास आउट हो चुके हैं वही लोग अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा कोई और अप्लाई नहीं कर सकता है। बी बी टेक या एम सी ए के साथ आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। शर्त यह है कि 60% मार्क्स होने चाहिए, उसके साथ 2019 और 2020 बैच ही होना चाहिए। अगर 2019 से पहले कंप्लीट करी है एलिजिबल नहीं है। 2021 में आप पास आउट होने वाले हैं तो भी आप एलिजिबल नहीं हैं। तो उसके अलावा दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये चीज़ रीड करिएगा, ये सारी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी गई हैं, आपको जो है वो काफ़ी कुछ सीखने को मिल जाएगा। क्योंकि ये रिक्रूटमेंट फ्रेशर्स के लिए है तो एक्सपीरियंस लोगों के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट नहीं है। बाकी जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो वहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी टेस्ट जो है वो ऑनलाइन जो है वो होने वाला है, आपका वर्चुअली टेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे किसी भी तरह का जो है वो आपको बुला के जो है वो टेस्ट नहीं लिया जाएगा। बाकी किसी भी तरह की एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है, ना ही टेक महिंद्रा किसी भी तरह की एप्लीकेशन फ़ीस जो है चार्ज करता है, ना ही उन्होंने किसी एजेंसी को हायर करा हुआ है कि वो उनके जो है वो बिहाफ पे कोई फ़ीस चार्ज करें। तो इसका मतलब है कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो है उसके लिए अप्लाई करना है। और ये जो है एक तरह से कैंपस ड्राइव है, एप्लीकेशन फ़ीस इसमें है नहीं, एक तरह से प्राइवेट जॉब है, इंटर्नशिप आप इसको बोल सकते हैं। बाकी वर्चुअली जो है आपका इंटरव्यू हो सकता है और आपको जो है वो वर्चुअली आपके ईमेल पे बता दिया जाएगा कि किस दिन ये इंटरव्यू होने वाला है। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये इंस्ट्रक्शंस रीड करिए, आपको पता चल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो है वो बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ये लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट पर, वहाँ पे जाके सारी जानकारी, ये जितनी भी जानकारी है ये वहाँ पे आपको मिल जाएगी देखने को, वहाँ पे रीड करिए। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे फिर आप यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस फॉर्म को आपको फिल करना पड़ेगा, कुछ भी इसमें डिफिकल्ट नहीं है। और यहाँ पे जो है वो पोस्ट ग्रेजुएशन में आप सिर्फ एमसीए ही लिख सकते हैं क्योंकि इसके अलावा और कोई एलिजिबल नहीं है। बाकी अगर आप एमसीए वाले हैं तो एमसीए में भी आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। कौन कौन से स्ट्रीम्स वाले एलिजिबल है यहाँ पे उसकी जानकारी दी गई है। कम्युनिकेशन वाले, कंप्यूटर साइंस वाले, कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन वाले, इंफॉर्मेशन साइंस वाले, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले, टेली कम्युनिकेशन वाले, ये लोग एलिजिबल हैं। यहाँ पे आपको बीई बीटेक दोनों में से कोई भी डिग्री आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके अलावा जो है यहाँ पे आपको साइंस ग्रेजुएशन वालों की भी ऑप्शन दिखेगी, लेकिन अगर आप साइंस ग्रेजुएट नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे फॉर्म जो हैं ये उन्होंने पहले से बना के रखे होते हैं। कोई भी रिक्रूटमेंट होती है तो फॉर्म आपको सेम ही फिल करना पड़ता है, इसलिए सारी ऑप्शंस दिखती हैं। लेकिन जिस जो है वो क्वालिफिकेशन की रिक्रूटमेंट है आपको वही क्वालिफिकेशन यहाँ पे लिखनी है। तो ऐसे दोस्तों आपको अप्लाई करना है इस रिक्रूटमेंट के लिए। और अगर अप्लाई करने में कोई परेशानी आएगी कमेंट सेक्शन में जो है आप पूछ सकते हैं अपने क्वेश्चंस, आपके क्वेश्चंस के आंसर्स देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। तो ये टेक महिंद्रा की तरफ से ऑफ कैंपस ड्राइव है, ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करिएगा। सिलेक्शन होने पे आपको मौका मिलेगा टेक महिंद्रा में बहुत कुछ सीखने का, काम करने का, और आपको स्टाइपेंड भी जो है वो ज़रूर मिलेगा। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। जैसे कोई नई Job Update आती है वो चाहे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो, आप तक जानकारी पहुंचाई जाएगी। उसके लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।